प्रधानमंत्री ने कहा कि भारतीय पारंपरिक औषधि और आरोग्य पद्धतियाँ पूरे विश्व में लोकप्रिय। विश्व स्वास्थ्य संगठन और भारत सरकार के बीच हुआ एमओयू। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने छत्तीसगढ़ सरकार से मांगा कोयला। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बोले, नियमानुसार करेंगे कार्रवाई। खैरागढ़ उपचुनाव के लिए राजनीतिक सरगर्मी तेज। भाजपा और कांग्रेस ने जारी की स्टार प्रचारकों की सूची। और प्रदेश में निर्यात को बढ़ावा देने राजधानी रायपुर में एक दिवसीय एक्सपोर्ट कॉन्क्लेव का शुभारंभ। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ शुभ्रा भट्टाचार्य। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि देश को अत्याधुनिक पारंपरिक औषधि वैश्विक केंद्र बनने पर गर्व है। श्री मोदी ने अपने ट्वीट संदेशों में कहा कि भारतीय पारंपरिक औषधि और आरोग्य पद्धतियाँ पूरे विश्व में लोकप्रिय हैं। उन्होंने कहा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का ये केंद्र स्वास्थ्य और आरोग्य को बढ़ावा देगा। आयुष मंत्रालय ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ गुजरात के जामनगर में पारंपरिक औषधि वैश्विक केंद्र की स्थापना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। एक अन्य ट्वीट में प्रधानमंत्री ने दोहा में योग कक्षाएँ आयोजित करने के लिए भारतीय दूतावास की सराहना की। उन्होंने कहा कि योग स्वास्थ्य और आरोग्य के संदर्भ में पूरे विश्व को एकजुट कर रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन और भारत सरकार ने गुजरात के जामनगर में विश्व स्वास्थ्य संगठन पारंपरिक औषधि वैश्विक केंद्र स्थापित करने के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आयुष सचिव वैद्य राजेश कोटेचा और विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक अधानम गैब्रियासिस ने जिनेवा में संगठन के एक आयोजन में समझौते पर हस्ताक्षर किए। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा कि पारंपरिक औषधि केंद्र का उद्देश्य आधुनिक विज्ञान और प्रौद्योगिकी के माध्यम से पूरे विश्व की पारंपरिक औषधियों की क्षमता का पता लगाना और जन स्वास्थ्य में सुधार के लिए इसका उपयोग करना है। संगठन के महानिदेशक डॉक्टर गैब्रियासिस ने कहा कि विश्व के असंख्य लोगों के लिए पारंपरिक औषधि अनेक रोगों के उपचार का पहला कदम है। उन्होंने कहा कि सभी लोगों के लिए सुरक्षित और प्रभावी उपचार सुनिश्चित करना विश्व स्वास्थ्य संगठन का मिशन है। उन्होंने इस दिशा में भारत सरकार के सहयोग की भी सराहना की।
कोयला संकट से जूझ रहे राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत शुक्रवार को रायपुर पहुँचे, जहाँ उन्होंने छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से मुलाकात की। इस दौरान श्री गहलोत ने भारत सरकार द्वारा आवंटित कोयला खदान में खनन की अनुमति देने का आग्रह किया। इसके बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि राजस्थान को भारत सरकार द्वारा आवंटित कोयला खदान के संबंध में पर्यावरण और स्थानीय लोगों के हितों को ध्यान में रखते हुए नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। राजस्थान के मुख्यमंत्री ने कोयला खदानों के संचालन और राजस्थान के जल्द कोयले की आपूर्ति के संबंध में कार्रवाई करने का अनुरोध किया। श्री गहलोत ने कहा कि राजस्थान के लोगों की तरफ से वे बड़ी उम्मीद लेकर छत्तीसगढ़ आए हैं। उन्होंने कहा कि राजस्थान संकट में है और चिंतित भी है कि आने वाले समय में क्या होगा। यदि छत्तीसगढ़ से मदद नहीं मिलती है तो राजस्थान में ब्लैक आउट की स्थिति बन जाएगी, इसलिए उन्हें खुद यहां आना पड़ा है। उन्होंने बताया कि राजस्थान में कोयले की कमी के कारण गंभीर बिजली संकट पैदा हो गया है। यदि छत्तीसगढ़ से मदद नहीं मिलती है तो राजस्थान में साढ़े चार हजार मेगावाट क्षमता के प्लांट बंद हो जाएँगे। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि राजस्थान को जो कोल ब्लॉक आवंटित हुआ है उस पर विधिवत काम किया जा रहा है। इस प्रक्रिया में समय लगता है। खदान आवंटन के बाद पर्यावरण की स्वीकृति के साथ भारत सरकार और राज्य सरकार की गाइडलाइन पूरा करना होता है। पर्यावरण और स्थानीय लोगों के हितों का भी ध्यान रखना पड़ता है। राज्य सरकार ने पर्यावरण और स्थानीय लोगों के हितों से कभी समझौता नहीं किया। इन विषयों को लेकर राज्य सरकार हमेशा गंभीर रही है। इस पूरे प्रकरण में पर्यावरण, स्थानीय लोगों के हितों और क्षेत्र के विकास को ध्यान में रखकर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। इसकी प्रक्रिया प्रगति पर है। नियमानुसार ही खदानों का संचालन किया जाएगा। इसमें कोई समझौता नहीं किया जाएगा। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण के तहत देश में अब तक एक सौ बयासी करोड़ सत्तासी लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि कल 29 लाख से अधिक टीके लगाए गए। स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव सात पाँच प्रतिशत है। पिछले 24 घंटे में करीब दो हजार तीन सौ उनचास मरीज संक्रमण से स्वस्थ हुए। इसी दौरान 1600 नए लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। महामारी से ठीक होने वालों की संख्या चार करोड़ चौबीस लाख अस्सी हजार हो गई है। देश में उपचाराधीन मरीजों की संख्या सोलह हजार सात सौ इकतालीस रह गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि देश में अब तक अठहत्तर करोड़ तिरसठ लाख से अधिक नमूनों की जांच की जा चुकी है। पिछले 24 घंटों में छह लाख अंठावन हजार नमूनों की जांच की गई। इधर छत्तीसगढ़ में प्रदेश की औसत पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव एक पाँच प्रतिशत हो गई है। पिछले 24 घंटों में प्रदेश भर में बारह हजार एक सौ इक्यानवे सैंपलों की जांच की गई, जिसमें से सिर्फ 18 व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए। इस दौरान 18 जिलों में कोरोना का कोई नया मामला नहीं आया है। खैरागढ़ उपचुनाव के लिए 12 अप्रैल को मतदान होगा। प्रत्याशियों की नाम वापसी के लिए 28 मार्च तक का समय निर्धारित किया गया है। उसके बाद वैध प्रत्याशियों को चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिया जाएगा। खैरागढ़ उपचुनाव का परिणाम 16 अप्रैल को मतगणना के बाद जारी किया जाएगा। यहां होने वाले उपचुनाव में भाजपा, कांग्रेस और जोगी कांग्रेस ने अपने प्रत्याशियों के नाम घोषित कर दिए हैं।
भाजपा की ओर से कोमल जंघेल, कांग्रेस से यशोदा वर्मा तथा जेसीसीजे ने नरेंद्र सोनी को अपना प्रत्याशी घोषित किया है। खैरागढ़ में चुनावी गतिविधियाँ तेज हो गई हैं। भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव प्रचार के लिए स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी है, जिसमें मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया समेत भाजपा के कुल 40 नेताओं के नाम शामिल हैं। इसी तरह कांग्रेस के स्टार प्रचारकों में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, प्रदेश प्रभारी पीएल पुनिया, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष मोहन मरकाम समेत 27 नेताओं के नाम शामिल हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों से अपने विचार साझा करेंगे। मासिक रेडियो कार्यक्रम की सत्यासीवीं कड़ी का आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर सीधा प्रसारण किया जाएगा। आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और न्यूज ऑन मोबाइल ऐप पर भी कार्यक्रम उपलब्ध रहेगा। आकाशवाणी समाचार, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय तथा सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी कार्यक्रम सीधा प्रसारित होगा। आकाशवाणी से हिंदी प्रसारण के तुरंत बाद मन की बात कार्यक्रम क्षेत्रीय भाषाओं में भी प्रसारित होगा। क्षेत्रीय भाषाओं में इसे रात आठ बजे फिर सुना जा सकेगा। प्रदेश के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री कवासी लखमा ने राजधानी रायपुर के निजी होटल में federation of Indian export organisation द्वारा आयोजित एक्सपोर्ट कॉन्क्लेव का शुभारंभ किया। कॉन्क्लेव में छत्तीसगढ़ से निर्यात को दोगुना करने के संबंध में रणनीति पर विशेषज्ञों द्वारा विचार विमर्श किया जाएगा। इसके साथ ही व्यापारिक एवं वाणिज्यिक समूहों के प्रतिनिधियों को उत्पादों के वितरण और निर्यात बढ़ाने के संबंध में आवश्यक जानकारी दी जाएगी। फेडरेशन ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट के एमडी अजय सहाय ने बताया कि केंद्र और राज्य के सहयोग से निर्यात को काफी बढ़ावा मिल रहा है। इससे उद्योगों को भी लाभ मिल रहा है।
बहुत अच्छी अच्छी बात की गई है और आपने ये भी देखा होगा जो 35 मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स टर्मिनल की बात की, उनमें एक multi modal logistics terminal Raipur में बनने की बात है और हम ये चाहेंगे कि इसको जल्दी से जल्दी एक बनाया जाए जिससे कि एक्सपोर्ट और जो मैन्युफैक्चरिंग है दोनों की लॉजिस्टिक्स कॉस्ट में कमी आ सके। आ, हमने ये भी देखा है कि इस बार बजट में 100 कार्गो टर्मिनल बनाने की बात हुई है और ये टर्मिनल जो है मेरे को लगता है अगले तीन से पाँच साल बनेंगे और कुछ टर्मिनल ज़रूर छत्तीसगढ़ में मिलेंगे। एक बहुत अच्छी बात ये हुई कि आज की डेट में भारत का जो भी निर्यात अच्छा चल रहा है उसमें राज्य और केंद्र दोनों के बीच में बहुत अच्छा समावेश है जिसके कारण ये हो रहा है और जो भी स्टेट की जो भी चुनौतियाँ हैं उनको इस सम्मेलन में अगर वो आती हैं तो उनको हम ज़रूर केंद्र सरकार के साथ भी लेंगे।
प्रदेश के उद्योग मंत्री कवासी लखमा ने कहा कि राज्य सरकार की नई उद्योग नीति के कारण उद्योगों को बेहतर निर्यात के अवसर मिल रहे हैं और छत्तीसगढ़ इस दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है।
सभी अधिकारी बोले दो साल में छत्तीसगढ़ स्पोर्ट में बहुत आगे बढ़ा है। हमारा सरकार बन के तीन साल हुआ है। भूपेश बघेल के मार्गदर्शन में, भूपेश बघेल के काम में ये झलकती है कि कोई भी काम अगर भूपेश बघेल छूता है और दिल रुचि लेता है, उसी का परिणाम है दो साल में छत्तीसगढ़ में स्पोर्ट में बहुत आगे बढ़ा है।
इस अवसर पर अलग अलग विभागों की प्रदर्शनी का भी आयोजन किया गया है। कार्यक्रम में Federation of Indian Export Organisation regional chairman Nand Kishore Kangliwal, vice president Khalid Khan सहित औद्योगिक वाणिज्य और व्यापारिक प्रतिष्ठानों के प्रतिनिधि उपस्थित थे। आज़ादी के लिए भारत का संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। दूरदर्शन समाचार इतिहास की धारा बदलने वालों की झलक रोजाना आपके लिए लेकर आ रहा है। आज की इस कड़ी में हम बात कर रहे हैं श्रीलंका के जाने माने नेता फिलिप गुनावर्धने के बारे में।
आज हम श्रीलंका के जाने माने नेता फिलिप गुणावर्धना का स्मरण कर रहे हैं, जिन्होंने भारत के स्वाधीनता संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। भारत के लिए फिलिप गुणावर्धना का प्रेम और औपनिवेशिक शासन से स्वतंत्रता के उनके प्रयास 1920 के दशक के आरंभ में अमेरिका में शुरू हुए थे। वे यूनिवर्सिटी ऑफ विस्कॉन्सिन में जयप्रकाश नारायण के सहपाठी थे, जहां वे औपनिवेशिक शासन से आजादी की वकालत किया करते थे।
1928 में फिलिप गुणावर्धना इंग्लैंड चले गए और वीके कृष्णा मेनन के साथ इंडियन लीग की गतिविधियों में शामिल हो गए। द्वितीय विश्व युद्ध शुरू होने पर लंका समाज समाज पार्टी एलएसएसपी ने ब्रिटिश युद्ध प्रयासों का खुलकर विरोध किया और उसके सदस्यों को भूमिगत होना पड़ा। फिलिप गुणावर्धना को गिरफ्तार कर लिया गया और ब्रिटिश युद्ध प्रयासों का खुला विरोध करने के कारण उन्हें जेल भेज दिया गया। 5 अप्रैल 1942 को कोलंबो पर जापानी हवाई हमले के दौरान गुणावर्धना सहित कई नेता जेल से निकलने में सफल रहे। गुरुसामी के छद्म नाम से फिलिप अपनी पत्नी कुसुम के साथ भारत आ गए।
भारत में गुणावर्धना दंपत्ति उन भूमिगत कार्यकर्ताओं में शामिल हो गए जो भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे। 1943 में फिलिप और उनकी पत्नी को अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया। उन्हें बंबई में आर्थर रोड जेल भेजा गया। एक वर्ष बाद दोनों को श्रीलंका निर्वासित कर दिया गया।
1945 में द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने पर ही उन्हें रिहा किया गया। स्वतंत्रता के बाद भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू श्रीलंका में उनके घर गए और भारत के स्वाधीनता आंदोलन में समर्थन और उनके व्यक्तिगत बलिदान के लिए दोनों का धन्यवाद किया।
1948 में श्रीलंका के ब्रिटेन से स्वतंत्र होने के बाद फिलिप और कुसुम श्रीलंकाई संसद के लिए निर्वाचित हुए। फिलिप 1956 में पीपल्स रिवॉल्यूशन सरकार के संस्थापक नेता और कैबिनेट मंत्री थे। उन्हें श्रीलंका में समाजवाद का जनक भी कहा जाता है। फिलिप गुणवर्धना अंत तक सार्वजनिक जीवन में सक्रिय रहे और 26 मार्च 1972 को उनका निधन हो गया।
सांस्कृतिक, सामाजिक और ऐतिहासिक रूप से भारत हजारों वर्ष से श्रीलंका का घनिष्ठ पड़ोसी मित्र रहा है। फिलिप गुणावर्धना और श्रीलंका के अज्ञात शहीदों का बलिदान दोनों देशों के मजबूत संबंधों का आधार और प्रतीक है। महान नेता को श्रद्धांजलि।
दूरदर्शन केंद्र रायपुर से प्रसारित होने वाले प्रादेशिक समाचार को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। हमारे YouTube channel Chhattisgarh DD news पर प्रादेशिक समाचार उपलब्ध रहेगा। यूट्यूब चैनल का लिंक और क्यूआर कोड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अपने एंड्रॉइड फोन से क्यूआर कोड स्कैन कर आप छत्तीसगढ़ DD News लिंक पर जा सकते हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़ DD News फेसबुक और ट्विटर पर भी उपलब्ध है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारतीय पारंपरिक औषधि और आरोग्य पद्धतियाँ पूरे विश्व में लोकप्रिय। विश्व स्वास्थ्य संगठन और भारत सरकार के बीच हुआ एमओयू। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने छत्तीसगढ़ सरकार से मांगा कोयला। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बोले, नियमानुसार करेंगे कार्रवाई। खैरागढ़ उपचुनाव के लिए राजनीतिक सरगर्मी तेज। भाजपा और कांग्रेस ने जारी की स्टार प्रचारकों की सूची। और प्रदेश में निर्यात को बढ़ावा देने राजधानी रायपुर में एक दिवसीय एक्सपोर्ट कॉन्क्लेव का शुभारंभ। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।